Realme ने इंडिया में लॉन्च कर दिया उसका brand new smartphone Realme Narzo 10। Smartphone आता है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के अंदर और ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के अंदर बहुत ही अच्छा खासा स्पेसिफिकेशन प्रोवाइड कर रहा है। लेकिन गाइस स्मार्टफोन का जो प्राइस है और वहाँ पर Redmi Note 8 का प्राइस लगभग सेम ही है। तो यहाँ पर काफ़ी सारा दोस्तों कॉन्फ्यूज्ड है इस दोनों स्मार्टफोन लेकर। इस दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन बाय करना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट होगा, अगर आप जानना चाहते हो तो ये वीडियो आप लास्ट तक जरूर देखते रहिए। हेलो गाइस, मैं हूं संजय, आप देख रहे हैं TechnicalBabaSanjoy YouTube channel. स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। बीच में वीडियो को अच्छा लगे तो जरूर एक लाइक करना, उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं। पहला आता है दोनों स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की तरफ। कौन सा स्मार्टफोन स्पेसिफिकेशन के बारे में आगे निकल जाता है वो दोस्तों देख लेते हैं। पहला बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन की बिल्ड क्वालिटी की डिज़ाइन के बारे में। यहाँ पर डिज़ाइन के बारे में बिल्कुल बाजी मारने वाला है Redmi Note 8, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है ग्लास बॉडी के साथ, उसी के साथ साथ पीछे की तरफ quad camera setup, LED flash और फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। और स्मार्टफोन की फ्रंट साइड की तरफ देखा जाएगा स्मार्टफोन आता है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ, उसी के साथ साथ इसका जो बेजल और नीचे जो चेन है बहुत ही छोटा है और फ्रंट साइड की तरफ कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी है। और वहाँ पर Realme Narzo 10 आता है पीछे की तरफ पॉलीकार्बोनेट बॉडी के साथ, उसी के साथ साथ पीछे की तरफ quad camera setup, LED flash और फिंगरप्रिंट सेंसर भी है। और फ्रंट साइड की तरफ देखा जाएगा स्मार्टफोन भी आता है वाटर ड्रॉप नॉच के साथ, उसी के साथ साथ इसका बेजल और नीचे जो चेन है बहुत ही छोटा है। और हाँ गाइस स्मार्टफोन आता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन के साथ। क्योंकि गाइस यहाँ पर डिजाइन के बारे में बिल्कुल बाजी मारता है Redmi Note 8। और गाइस यहाँ पर डिस्प्ले के बारे में फिर से बाजी मारने वाला है Redmi Note 8, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है 6.3 इंची फुल एचडी प्लस डिस्प्ले के साथ, उसी के साथ साथ इसका बेजल और नीचे जो चेन है बहुत ही छोटा है। और हाँ गाइस यहाँ पर वाटर ड्रॉप नॉच और कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी है। और यहाँ पर Realme Narzo 10 आता है 6.5 इंची एचडी प्लस डिस्प्ले के साथ, उसी के साथ साथ वाटर ड्रॉप नॉच और इसका जो बेजल और नीचे जो चेन है बहुत ही छोटा है। और स्मार्टफोन आता है कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन के साथ। यहाँ पर डिजाइन के बारे में और डिस्प्ले के बारे में बिल्कुल बाजी मारता है Redmi Note 8। लेकिन गाइस यहाँ पर प्रोसेसर के बारे में बिल्कुल बाजी मारने वाला है Realme Narzo 10, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है हीलियो मीडियाटेक की तरफ से जी एट्टी चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2.3 गीगाहर्ट्ज़ में, उसी के साथ साथ ये प्रोसेसर 12 नैनोमीटर में बेस्ड है। क्योंकि गाइस स्मार्टफोन के अंदर आप पबजी मोबाइल जैसा गेम बहुत ही आसानी से खेल पाओगे। और यहाँ पर Redmi Note 8 आता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन की तरफ से 665 चिपसेट के साथ, जो कि एक ऑक्टा कोर चिपसेट है। इसका जो क्लॉक स्पीड रन करता है 2 गीगाहर्ट्ज़ में, उसी के साथ साथ ये प्रोसेसर 11 नैनोमीटर में बेस्ड है। यहाँ पर भी गेमिंग परफॉर्मेंस लगभग सेम ही मिलेगा, लेकिन गाइस मुझे लगता है थोड़ा बहुत बेटर परफॉर्मेंस देगा Realme Narzo 10। इसके बाद आते हैं इस दोनों स्मार्टफोन की कैमरा परफॉर्मेंस की तरफ। यहाँ पर बिल्कुल बाजी मारने वाला है Redmi Note 8, क्योंकि गाइस स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ क्वाड कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी सेंसर होने वाला है 48 मेगापिक्सल का, उसी के साथ साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड लेंस के लिए, 2 मेगापिक्सल है डेप्थ सेंसिंग के लिए और 2 मेगापिक्सल है माइक्रो लेंस के लिए। और यहाँ पर Realme Narzo 10 आता है पीछे की तरफ क्वाड कैमरा सेटअप के साथ। प्राइमरी सेंसर होने वाला है 48 मेगापिक्सल का, उसी के साथ साथ 8 मेगापिक्सल अल्ट्रा वाइड लेंस के लिए, 2 मेगापिक्सल है डेप्थ सेंसिंग के लिए और लास्ट जो 2 मेगापिक्सल होगा black and white video low light के लिए। यहाँ पर भी पिक्चर क्वालिटी ठीक ठाक आने वाला है। अगर आपको ब्यूटी मोड और कलर बूस्ट थोड़ा सा चाहिए तो आप Realme की तरफ जा सकते हो। बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरे के बारे में, यहाँ पर बिल्कुल बाजी मारने वाला है Realme Narzo 10, क्योंकि गैस स्मार्टफोन आता है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरे के साथ। इसका जो एपरेचर रहने वाला है 2.2 एपरेचर, लो लाइट में बहुत ही अच्छा खासा फोटो खींचेगा। और यहाँ पर Redmi Note 8 आता है 13 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ। इसका जो एपरेचर रहने वाला है 2.2 एपरेचर, लो लाइट में बहुत ही अच्छा खासा फोटो खींचेगा। बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की बैटरी परफॉर्मेंस के बारे में, यहाँ पर बिल्कुल बाजी मारने वाला है Realme Narzo 10, क्योंकि गैस स्मार्टफोन आता है 5000 mAh बैटरी के साथ, उसी के साथ साथ इन बॉक्स 18 वाट का चार्जर भी आता है और यहाँ पर यूएसबी टाइप सी भी है। इसका जो बैटरी परफॉर्मेंस मिलने वाला है एक दिन तक तो आराम से निकल जाएगा। और यहाँ पर Redmi Note 8 आता है 4000 mAh बैटरी के साथ, उसी के साथ साथ स्मार्टफोन भी आता है इन बॉक्स 18 वाट चार्जर के साथ और यहाँ पर टाइप सी पोर्ट भी है। बात किया जाए दोनों स्मार्टफोन की स्टोरेज के बारे में, Realme Narzo 10 आता है एक ही वेरिएंट स्टोरेज के साथ four G B one twenty eight G वाला वेरिएंट के साथ। और यहाँ पर Redmi Note 8 आता है दो वेरिएंट स्टोरेज के साथ four G B sixty four G B, उसी के साथ साथ six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट भी है। दोनों स्मार्टफोन आता है इनबॉक्स एंड्रॉइड 10 के साथ। दोनों स्मार्टफोन के अंदर डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी है। दोनों स्मार्टफोन के अंदर three point five M M audio jack भी है। इसके बाद आते हैं इस दोनों स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। Redmi Note 8 Pro का जो base variant four G B sixty four G वाला वेरिएंट आता है eleven thousand four hundred ninety nine rupees के अंदर और six G B one twenty eight G वाला वेरिएंट आता है फोर्टीन थाउजेंड रुपीज के अंदर। और यहाँ पर Realme Narzo 10 का जो base variant four G B one twenty eight G वाला वेरिएंट आता है ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज के अंदर। इसके बाद आते हैं इस दोनों स्मार्टफोन से कौन सा स्मार्टफोन बेस्ट होगा, कौन सा स्मार्टफोन आपको लेना चाहिए। दोनों स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन की तरफ देखा जाए तो यहाँ पर बिल्कुल बाजी मारता है Redmi Note 8, क्योंकि गाइस इसका जो प्राइस होने वाला है eleven thousand four hundred ninety nine rupees और उसी प्राइस के अंदर ऑल एवरेज पैकेज प्रोवाइड कर रहा है। जैसे कि इसका डिजाइन होने वाला है बहुत ही अच्छा खासा, उसी के साथ साथ यहाँ पर 6.3 इंची फुल एच डी प्लस डिस्प्ले भी मिल रहा है और दोस्तों यहाँ पर इन बॉक्स 18 वाट का चार्जर भी आ रहा है। हाँ गाइस यहाँ पर फोर थाउजेंड एम एच की बैटरी है, लेकिन गाइस यहाँ पर इन बॉक्स 18 वाट का चार्जर भी आ रहा है। उसी के साथ साथ इसका प्रोसेसर भी ठीक ठाक होने वाला है, गेमिंग परफॉर्मेंस के लिए माना जाता है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 665, बहुत ही अच्छा खासा चिपसेट। इसलिए दोस्तों मैं आपके लिए सजेस्ट कर रहा हूँ Redmi Note 8 बाय करने के लिए। अगर आप Realme का फैन हो तो आपके लिए एक अलग सी बात है। ऐसे भी गाइस इस दोनों स्मार्टफोन से मुझे जो बेटर लगा Redmi Note 8, तो आपको क्या लगता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना दोस्तों, क्योंकि दोस्तों सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारा डाउट क्लियर करा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक करना, उसी के साथ साथ जो मेरा नया मेहमान हो अभी तक इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले फ्रेश वीडियो में, तब तक के लिए bye friends, take care friends.